वो हमेशा आपके तारिफ करता है मत कराँ जोड़ता मुझे नहीं आओ बहन यह लो माचिस चला दो इसे आई लभि उ नाबुली तो लड़की को जला देगा क्या ऐसीड डालका चांसे मानने की धं़की देगा तो लड़किया प्यार करेगी क्या जला कर राख करदो हरामी को मुझे माप करदो, चोड़दो मुझे अपने सामने देखकर तेरी पैंट गीली हो गया क्या साले फिर कभी किसी लड़की को धंकाया च्छडा ना मने करूगा तुमारा पहल पकड़ चल पहल पकड़ मुझे माप कर दिया बहन जी चल भाग भाग तुमारा पहले बेन को घर ले जाओ मेरे क्लास का टाइम हो रहा है क्लास तेरी कुन क्लास लेगा मेरे बापू ये क्या खा रहे हो प्रशाद है इतने से तेरा क्या होगा सबको बाठ दो आपको ये तकलिफ भी नहीं देना चाहते आपके भाई वह देखिए बहुत बहुत धनिवाद कर दो तुम उपर कैसे आई पाइप चड़कर यार लाइफ में उपर आना है तो पाइप चड़ना बहुत जरूरी है अभी से प्रैक्टिस शुरू कर दो तू बढ़ा होने के इस घर में एक नालाय काफी नहीं है क्या इन बच्चों को भी अपने जैसा बना रहे हो आगया यार अमिता बच्चन तुम का जा रहो यार जाने दोना चाच्चू डादा जी आपको डाते हींगे आप चल नीचे करके ख़ले लेंगे हम नहीं देख चकते तुझे शर्म न पर आट सुनना अच्छा लगता है तुझे यह कोई उम्र है इसी बहुदा हरकत करने की क्यूंत कर से विखले इलाट का राकट क्यूंत कर्कूर जिए गानेश डाइओ को व्ल वाला कोई आया है क्या पता ए छोटुलाल कुछ ज्यादा समझ में आ रहा किया एक पेट में दूंगा ना पीछे के दोनों टायर कर दूंगा चल चाहे बुछ नहीं चाहिए अरे सुन्दे दो बुछ लागा अरे चुप रहना यार मैं तो मजा कर रहा था है छोटुलाल उंगली मत पार्टी आई है तुम लोग के कारण इस गैरेज का नाम बदनाम हो गया है मेरे और पार्टी की बीच बात होने वाली है तुमने इंटेफेर्ट किया तो ठीक नहीं होगा देखो यह लगी पार करने की कोशिश मत करना समझ गया है यह भाग आज सेट के लिए कुरसी ला रहे अरे नहीं रहे छोटो मुझे जल्दी जाना है टाइम हो रहा है वाज सटिल्मेंट करना है एक मिट भाई ए नारियल के पानी नहीं पीता नारियल आपके पीने के लिए नहीं नजर उतारने के लिए मंगा रहा हूं मुझे नहीं चाहिए सेंटिमेंट मैं मामता हूं भाई और अधिर अरे सटलमेंट के लिए मुझे जल्दी जाना था नजार उतारूगा नजार उतारूंगा कहकर पिरे कार का ग्लास पोर्ट डाला ह्तुटिक है यह ले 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 तुने मुझे मना किया था न लकीर पार्क करने को एक्जाक्ली सच्छी दोस्ति यह यह यार अरे उस बैसे ने बहुत पीटा अरे पपू बजा इतका भोपू सैंटा कुरूज एरपोर्ट के करीब एक बाई सेकर जमीन की नीलामी शुरू होने जा रही है इसकी सरकारी कीमत 50 मेरे 55 करोड राजश्री बिल्डर वालों की बोली 55 करोड 60 करोड वंदना बिल्डर वालों की बोली 60 करोड 65 करोड 100 करोड आगया, अब सब सत्यानास हो गया, आते ही सव करोड की बुली लगाई, अब कुन बुली लगा सकता है? वो जान बूज कर बुली बढ़ा रहा है भईया बुली रोग दे क्या सर? मेरे रोगने तक बुली लगाओ अब कौन बुली लगाएगा? दोनों के बीस तो जंग शुरू है 110 करोड उमापती बिल्डर 110 करोड 110 करोड एक रुपया भाई उस जमीन की कीमत 50 करोड से ज़्यादा नहीं है, बुली बहुत हो जो, अब शोड़ दीजे 120 करोड इसके हार बहुत चल दे है 120 करोड एक रुपया यह सब पागल जैसे बॉली लगाए जा रहा है, पर इस आरके बिल्डर वाले को क्या हो गया है? 150 करोड उमापती बिल्डर्स वाले की बॉली 150 करोड 150 करोड एक 150 करोड दो 150 करोड एक रुपया और अरके बिल्डर्स वालों की बॉली 150 करोड एक रुपया पहनी बार दूसरी बार और यह तीसरी बार हमरी वजो से उराम की सनुवा को पचास करोड का नुक्सान होगा हमरा फाइदा ना हुआ तका हमरे दुस्मन का नुक्सान आज हमरा दिल में बहुत खुसी हुआ हालो मैं हूं मूर्ती जमीन खरीद लिया ना अभी सीम के ऑफिस से मेटल लीक हुआ है उसी लेंड के बाजू से गवर्मेंट आई टी पार मानने वाज़े सेक्रेटरी ने बांस भी कर दिया है अब उसकी कीमत धाई हजार करोड हो गई है हुआ है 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 अच्छा लड़का या लड़की वाट बता तो पेट लिए अंदर का इसकेंड करके बताने वाला डॉक्त चाहिए मुझे वो मर जाएगा भाई एक टेंडर हाज से गया तो इतना गुस्सा हम्रा गुस्सा आज का नाहीं है कासी राम 20 साल का है उरां किसन ने जौन अपमान किया है और वही तो क्या था हम्रा इस गाओं का प्रेसिडेंट होते हुए भी वाटर टेंक का कॉंटेंट मैंने अपने लिए नहीं तुझे दिलाया रोजी रोटी की खाते राय हुए लड़की का तुने नाजार्स पाइदा उठाय हम्रा माप कर दिजिए उरां किसन नोगल एक एक खाउ के बदला لे भाम इसलिए हम्रा सौ करोलो का नुक्सान भले ही हो जाए लेकिन उराम के सनवाका एक रुपया का भी फायदा हुआ तो हम्रक बर्दोस्त नो हुई तेरे जीजा को ये काम सबसे अच्छा आता है उन्होंने सुने तो तेरा भी नमबर लग जाएगा नई बिल्डिंग को काले बकरे की बली देने वाला था दे दिया आरे युमा लगता है प्यार करती है बहन किसी से इतनी इंपोर्टन बात मुझे नहीं बताई जब मुझे नहीं बता पा रहे तो घरवालों को क्या बताएगी लगता है यह बात मुझे घरवालों को बतानी चाहिए ओरे मुरी प्यारी बहरा ओरे चिंटू तू कितना अच्छा भाई है रहे बड़ पापा क्यों बेटी तुम्हें पसंद है मेरी बात सुनकर कोई भी टेंशन मत लेना क्या होवा बैटा प्यार गुलाब जैसा होता है चुने से मैला हो जाता है तोडने से चुपता है प्यार एक कशिश है एक ही बार पैदा होता है मरने के बाद भी यह चलिए जिन्दा रहता है ऐसे पवित्र प्यार को जुदा मत करो ड्रामा क्यों कर रहे हो कच प्यार का चक्क्र क्या मी राचर नहीं है भाई तो फिर किसका कै अपनी है अपनी शालू को हिसौर्णी है। अपने घर के इज़्जत को बचाना ही चाहिए, सब घूर क्यों रहा है, देखू नहीं क्या, तेरे गले में माला पेना कर आती उतारू, अरे यही तो वो लड़का जिसे हमने शालू के लिए बसंद किया है, बिना कारण तुने सब को टेंशन दे दिया बेटा, कल संक्रांती के लिए गाउं जाने वाले हैं न, वापस आने का बाद आचा दिन देखकर शालू के सगाई कर देना चाहता हूं, सुन लिया न, कल शाम चार बजे का ट्रेन है, यहां वाहां भटकना नहीं, चुपचाप घर में नहीं, बात को बिना समझे फोकट में ओवरेक्टिंग कर थूआ तरी जिन्देगी पर, हैं? अरे, देखने वालों के लिए वाटर है, और मेरे लिए कोटर है, देख या, दुन्या ठीकट के तो मैं ट्रेन का सफर कर सकता हूं, लेकिन बगएर लिकर के मैं सफर नहीं कर सकता, थूँ, अरे ट्रेन शुट जाएगे, जल्दी उतर न, यहले पैसे, शरावी साला, जल्दी एकसर किस प्लाटफरम है, चल, जल्दी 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 परे सास बुर लेए I'm sorry अरे, अरे पैर को छुरी हो, सौरी कहा ना तुमने? वो टिकेट के लिए जुके दिए, तु कुछ जादा उम्मीद कर रहा है, तुझे ऐसा लग रहा है कि तू रड़की तु देख के सब कुछ भूल गया है, सौरी यार, गोदावरी की ट्रेन पकडनी थी न, इसलिए टकर आ गया है, हम भी गोदावरी में जा रहे हैं, देखो चलो चलो, चलो चलो, ट्रेन चुट जाएगी, जल देख, चली, बैड़ब चट जढ़े है, थैंक्स अलोट, आपने धक्का नी दिया होता न, तो मेरी ट्रेन मिस्स हो जाती, मैंने जान बुझ को धक्का नहीं मारा है, कोई बात नहीं यार, बड़े शेहरों में छोटी ग अरे उठिये भाई साब उठिये बाप कमाल समझा है दो मिनिट लेट आया तो सर्जा घरली नहीं नहीं भाई आम आरो सीट है रिजरोशन करे हुए है अरे यार पॉम्बे जाना है और गुदावरी में बैठ गया है और दिमाग से बिल्कुल खा लिए लेट होने पर भी हमने से ट्रेन पकड़ा है उपर देखते हैं बैठ गया है कि अगर आप नहीं होती तुम्हें इनकी तरह दूसरी ट्रेन में बैठ जाती अच्वेरे करण आपका भला हुआ है यह कहना चाहते हैं आप बिसकली मेरी हेल्पिंग नेचर है तूमच बहुत ज्यादा हो रहा है तू सुनिय टीची साफ यह लोग आज जाने में दूसरी काड़ी में बैठ गया है छोड़ दीजे ना एक दूसरी की मदद करनी चाहिए है आपका टिकेट यह लिजे टिकेट लेकर मुंबई एक्सप्रेस में जाते हो अरे लगता है टीची ते भी गलत पकड़ लिए गलती मेर आप ही है यह क्या कह रहे है सर यह मुंबई की ट्रेन है मैडम सर सर ठीक देखिए नहीं सर यह गोदाबोरी है यह किसी नहीं कहा था सर कौन है ओटीची यह ओटीची यह दिखिए थाउजन रिपेट उसने बताया नोकली चले जाने से पागा लो गया है जो भी ट्रेंड मिलता है बैठ जाता है मैंने पहले ही बताया था गोदावरी की ट्रेंड तीसरे प्लाटपॉम पर आने वाली है इन्होंने मुझे धंका की इस ट्रेंड में बिठा दिया आहा तू तो बहुत खुब सुरत है जैसे मैं तो यह भगाने वाला था तुम लोग बात में जगना करना पहले फाइन भरो मैं नीहीं भरूंगी मैं तो Kभी जेल मी गई नहीं हम तो हमेशा मही रहते कभी बाहर आ जाते है ङंट किटना हो sih मेरे अगे स्टेशन पर उतर जाएंगे 2,000 रुपै ले लेल जिए नer या तो 25 यान जाना हो तो बता ही आप बहुत commerceण्स यालुए है सर आप चले जाए हम उतर जाएंगे अरे वो सांड आ गया शरीर देख के डर रहा है क्या मुझे टश्टो करने थे मोटे को एक फटके में गिरा दूंगा अरे पप्रे ए ट्रेन में बैठके जा रहा है इसलिए बच गया है नहीं तो तुम लोगों को जान से माई डलता अरे उसके बाद मैं देख लेंगे अरे मैं थोड़ा टाइमिंग पता करके आता हूं तब तक तुम लोग यही रहो थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करना इसने मुझे समझ क्या रखा है मेंटेन करना मुझे आता है तुम्हारी सांसों से मुझे अलजी हो दिया था तोड़ी दे सांस रोख लो चली जाएगी क्या चली जाएगी जान फुटकारा मिलेगा मुझे अरे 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 मुझे कहा तुस्से कह रही हूं तेरे जैसा फालतू लड़का सामने खड़ा है तो मैं तीज़े से क्यों बात करू रहे पागल हूं क्या अच्छा तो यह तो चड़ गई है यह चड़ गया बताना इससे पहले तुने मुझे क्या कहा था मुझे मुंबई लेग कर जाएग सबका खेल खतम कर दिया तेरा भी खतम कर दूंगी यार के दो बीच के न भाई भाई घरी दोंगी अब तक शहर की लड़की समझ़ता शाराब प्ते हखियकत सामने आ गोई नैंदूंगा नई दुंगा नै दढ़ा नई दुंगा तेरे ब मत पता क्ये हूँ एक कमसी लड़की पाणी मांगे ते नहीं रहे कमी न धतरीकी पानी तो मांगा इसको सभेल थोड़ी मांगा है जो ते इंकार करना है गाउो वालो टेशेन वालो और जो इधर न्यों दो इडिसा ज़िसा जाज जाज । पुरी पौतल भी लो भानु मातिय, मेरा नाम तेलाह एक पैक मिल जाए तो मूड बन जाए यार अरे इस टेंस ऐसे मेंटेन करते हैं क्या अरे मुझे के पांच मेंट भी निवा तुनी से फटा भी लिया बताऊंगा तो तू निची गिर जाए बैं नहीं गिरूंगा आप बता तेरा शाराप पी लिया इसने अरे बापरे बाप यह भी पियेगे पता होता तो मैं हाफ लेकि आता कोई बात नहीं यार हीच की लगेती पानी समझ के पी लिया इसने ट्रेन कवाएगा यह बता यहां ट्रेन नहीं मिलेगी हम गलत जगे उतरे हैं यहां से दो किलोमेटर जाने के बाद दोस मिलेगी इस पारसल का क्या करू कूली की तरह मैं लगेज लेके आता हूं गदे की तरह तुम इससे लेके आओ इस तो कैसे निकाल हूं यहां सफाई अभे गोच्यू इसमें मेरी जुरूत है क्या चल निकाल निकालू मेरा तो कोई टेंशन निया मैं तो अपने कप्ड़े फाल कर भीक मांगते वी राजकोट चला जाओं कमसे से और तुम इस अपने कंड़ेब उठा के लाना हे राम हे राम कर टिकेट टिकेट तीन राजकोट अच्छा टिकेट टिकेट आर और कुछ निकाल रहे है क्या है वापस रख रहा हूं यार अभी मत रख यार रास्ते वाइनशॉप मिली तो आधा ले लूँगा ते री तो तेरा पैसा होगा तो गौटर दूसरे के पैसा को ता अधा मेरे वो जाग जाएगी तो चिलाएगी एक क्वाटर पिला दूंगा तो सो जाएगी नहीं याद बड़े पापा ने कहा है परायधन पाप के सवान होता है इसलिए रख देता हूं हाँ ठीक है रख दे क्या करें करेंगे प्यादन परिदे लिए पर आपका ली पाप्रे प्समें इसमे motor дер लगांगा तुम तो मस्तनीन ले रहे थी, तुम्हें डिस्टब करना ठीक नहीं समझाए, इसलिए वहां का पैसा निकर का टिकिन ले लिया, लेने के बाद परायमाल है ये सोचकर वहां रख दिया, नौ बजे नाश्ते के लिए बस रुक दिया, फिर वहीं से निकल कर पराटा खा कर पर परायमाल है सोचकर वहां रख दिया क्या, बिल्कुल सही कहा, जब चाहे निकाल लो, मैं कोई एटिया मशीन हूँ क्या, अरे अरे चिंटू मेरे यार, आगे वेटी, मैं तो आ गई, तुम वहां पे पैसे रखना छोड़ तो मा, किस लिए, या फंगे चुरा के लिए क्या हुआ, कुछ भी नहीं मा, बानू, कितनी दिर कैसे हो गई, ट्रेन लेटी बाबा, मिलने के लिए वो कोई खिलाउना है क्या, बता, कितनी दिर चलेगी तेरी पढ़ाई, और तीन महीने, और तीन महीने, अंदर जाकर आराम करो, बाद में बात करते हैं, पढ़ाई अमेरिका मेंशादी कराऊंगा. अब दोस्तों आउंटी बहुत जलवा है रहे लगता है मेरी इज़त बढ़ गई है यार मैं इतना प्यारा लग रहा हूं क्या मेरा काला बैसा बिल्कुल तीरे देशा है इज़त की वाट लग गई यार कौन है प्यार की अपसरा इस गाउं में हमारे घर और खेतों की देखबाल यहीं करते हैं कुछ बडर लिंग कल मिलते हैं मैं भी चलता हूं आउंटी बाद मिलूंगा अपना उल्लू का पठा अभी तक आया क्यों नहीं नहीं बेटा तरे बड वह जवानी में जो भी ड्रेस पहनते थे लड़किया उनके आगे पीचे घुमा करती थी हम भी उनी के रास्ते पर जा रहे हैं रहने दे ऐसे काब में तरह बहुत दिपाग चलता है आप मुझसे जलते हैं ठीक है यार गुड निउस तो बता दिया ना अब फोन रखतो किस कब होन था परसों जिस जमीन की निला में हुई थी ना उसकी कीमत धाई हजार करोड नहीं चार हजार करोड जो चोटो को फोल लगाओ चोटो बोलो भाईया उर्राम की सनवा का वीच साल से हम कुछ नहीं कर सका परिवार समेथ हमनी के गाव आया है अकरा अपना खुद के गाव में उसका इजत उतार दो वो बेजती के साथ अपने हाथ पेर भी तुडवाएगा ये खुश खबर में आपको बहुत जल नमस्का मैं साल के बारा महीने यही रहता हूं कोई मुझे नमस्ते नहीं करता आप साल में तीन दिन यहां रहते हैं नमस्ते करके लोग आपके पैरों पर गिर रहे हैं मेरे भाईया के बहुत इजत करते हैं का वाले ए रामकिशन क्यों रहे बड़ों को इजत से बुलाना भूल गया है क्या वाओ चर्वी चड़ गई है क्या चर्वी चड़ी है या नहीं मैदान में उत्रोगे तो पता चलेगा ऐसे क्या देख रहा है सुना है जवाणी में बहुत लाठी चलाया करता था आजा देख लेते हैं तो क्या देखेगा साले क्या रहे उसे कहा तो तुझे मिर्ची लग रही है अबे तम है तो हम मेंसे एक को मार के दिखा सिर्फ एक को अगर तुम जीते तो मैं यह गाउं छोड़ कर चला जाऊंगा और अगर मैं जीता तो गाउं से निकाले हुए मेरे भाई को बेंट बाजे के साथ पिर से इस गाउ में लियाऊंगा समझे क्या सोच रहा है सोच क्या रहो जीजा जी हाथ पैट तोड़कर इससे भी अपनी काउस से भगा दो हम गाउं में त्योहार मनाने के लिए आए हैं जगडा करने के लिए नहीं चलो चिंटु किया रहे ना मर्दों की तरह जा रहा है संकरांत के त्योहार पर आए हो बिना लेड़ी चली जाओगे मा का दूद नहीं पिया है क्या बड़े पापा बहुत जादा बोल रहा है नहीं बेटा वो तुझे भड़का रहा है सिर्फ मूछे रखने से फाइदा नहीं है मर्दा कि एक को मानने को कहा था ना हार एक को चुन-चुन के मारूंगा आजा बाइदा नहीं है थोड़ी दिर पहले क्या कहा था मैदन छोड़कर तू कहा जा रहा है हैं चल मर्दान की दिखा अरे दिखा मर्दान की अगर वो लाठी मेरे हाथ में आ गई तो वो डालूंगा अरे मार ना मत मार मुझे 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 के मुझे लगता मैं आप जैसा नहीं हूं भगा भगा कर मारूंगा कुट्टे को इसके सिवा तुम्हे आता क्या है अपने खादनान का नाम बनाम करना तेरा बापू ऐसा ही है उनकी बाते दिल पे में लेता इस हरामी कुट्टे को मार के तुन्हें गाओं का भलाई किया ठीका जाना दे तरी नजर लगेगी तो उताह लोंगी लेकिन तुम उससे शादी करेगा तेरा बॉइफरेंट ऐसा होने नहीं देगा एकाम कर इस जिले के सबसे खुबसर लड़की को लेका है मैं उससे शादी करूंगा है हरे तुक्यू शर्मा नहीं है हलो भाईया तुम्हारे लिए खड़े खुद वारा रहा है तुका पागल हो गया है वहां कद्रशित देखेंगे भाई तो आप भी पागल हो जाएंगे हजार रुपे स्क्वेर फिट के भाई से वो फ्लैट दे रहा है इस भाई में उसका दिवाला निकल जाएगा हमारी कमपनी की 25 साल गिरह के खुशी के मौके पर कम कीमत में आप सब को खुद का घर बना कर देने के लिए इस वेंचर को शुरू किया है एक समय हमारा परिवार भी बहुत गरीब था खुद का घर बनाने के लिए मेरे पिताजी ने बहुत से लोग खुद का घर बनाने के सपने देखते रहते हैं इसलिए अपने फाइदे के बारे में ना सोचते हुए आप सबको खुद का घर बना कर देने से मेरे पिता जी की आत्मा को शंती मिलेगी बहुत जल्द इस वेंचर को मैं पूरा करूँगा ये प्रोजक्ट अगर पूरा हुआ तो लोग इसे भगवान मानने लगें तो भाई के राक्षस है पोकरा ड्रिम प्रोजक्ट के डेथ प्रोजक्ट बना देवाँ नमस्तियों मापती जी बैठिये फोन करते तो मैं ही आ जाता अब तेरी लेवल बढ़ गई है ना आप ही क्योजास्यत इस लेवल पर हूँ आपके लिए तो मैं कुछ भी कर सकता हूँ कुछ भी करते हो या ना करते हो तोरी मर्जी आरके बिल्डर्स का बन राजजन निवास का अप्रूल कैंसिल होना चाहिए सर आपके पेपर करेक्ट ना भी हो तब भी मैं अप्रूब कर दूंगा लेकिन आरके बिल्डर्स वालों की पेपर्स पक्य हैं सर अगर उन्हें कैंसिल किया तो मेरी नोकरी चली जाएगी सर मतलब दिम राथ हम तुमारी जेप भरेंगे मगर तुम हमारा काम नहीं करोगे एक बर फाइल आगे बढ़ने के बाद कैंसिल करना मुश्किल होते हैं नहीं होगा मैं तो बंकोट में लेटा हूँ भाई अपने तेश में आने के बाद मिलना अरे चन निवास की तुम्हें हीट ते हीट बजा दूँगा क्या समझ रहे हो मुझे आने तो दो जल्दी से आ जाओ जल्दी से है कि अच्या सांσιोट कर रहे है ऐसा काम करके सेविस्कत हो जाए हम क्यों हुआ कैस का सर्विस हो गई अजegenर उतार कर ले जाए है नजरे उतार हो गए जी अ को सिंटीमेंट की साथ यह मेरा सगा борड का सब inflamate ॐ यह यू सरण लेक कार कार कर से चानई मेरा चली इस डिन कंदитеoodle यानि पेट्रोल टैंक से किसी ने पेट्रोल चुरा लिया था उसे ब्लट बहेंग ले जाकर एक बोतल ब्लट निकालकर बेच दिया उस चोर को नहीं खून को खून का बदला खून टाइटल सूपर असर ए नारे लेका जाने दो भाई उस कार से उनके सेंटिमेंट जुड़ी तील मत किजिया सर सिर्फ हेड लाइट ही तो फूटा है अरे ये हेड लाइट नहीं है मेरे बेटे की आख है वो मेरे बेटे को तुमने काना बना दिया अब बापरे कार का राइट फोड़ा ते मेरा लेट क्यों फोड़ा बापरे उचूंगा तो दूसरी भी फोड का बापरे मुन्ना बदनाम हुआ तुम यहां कर रही हो अंकल ने मुझे बुलाए है कौनसा अंकल ने तुम्हारे पापा मेरे अंकल है और वो मेरे पापा के बच्पाश्या के दोस्त है मेरा होस्टेल छुड़वा कर यहां रहने के लिए कहा है रहने के लिए कहा तो बेशरम की तरफ बोरिया बिस्तर लेकर आ जाओगी क्या यह क्या है तुम्हें नहीं पता तुझे मैं इसी वक्त घर से निकाल दूंगा पापा क्या है बेता उस लड़की को मेरे लड़की पढ़ी लिखी है बेटा उसे अभी मेरे रूम से निकाली है नहीं निकालूगा एक्जाम होने तक वह उसी रूम में रहेगी आपको वह अच्छी लगते रख लिजिए लेकर दिये बताईए मैं कहा रहा हूं मेरे रूम में रहा जाना क्यों सपने में भी मेरी क् अपने समेट कर नेचे के रूम में शिफ्ट करो तुनो इस रूम में एक छोटा सा प्राबलम है क्यों इसे खराब है क्या कोकट में मिले तो इसी चला होगे क्या वो नहीं आधी रात को बारा बज़े आती है कौन आती है मुन्नी और शीला वो दोनों मेरे घर के सामने रहत मैंने ग्रीन सिग्नल नहीं दिया इसलिए चुड़ेल बन गए आधी रात को बारा बज़े वो आ जाएंगी है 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 मैं डर क्या भाई ओभी डर जाएगी एक जटके मेनों खाली कर देगी है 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 मैं तुम्हारी मुन्नी शीलाओं मिलाओं आए तुमक्रे सिर्यस्की नहीं अले लिए है यहां के सागे तुम रिवेंच लेना है पिछले साल तुमने मुझे प्यार करके मुझे बतनाम कर दिया मैंने पता नहीं माज़ाग में कभी कसी लड़की को छेड़ा होगा तो तो अभी छेना शूरी करो ना मुझे ने उस लड़की भानू को वो तुम सभी बड़ी चुड़ेल है उस लड़की क तो चुड़ेल कहा तो चांद से मौड़ डालू चल्दी से भानी से लिपड़ जा उस भूतनी से क्यों प्यार करवा रही है मेरी माँ और कोई आइटेम नहीं है क्या अब थोड़ा सोचते का वक्त दो मुझे कल फिर आना है राना है बैंट बाजा लेकर अब तो जा जा ज सुनो चिंटू वो लिंकिंग रोड पे जुलेरी शॉप है ना कहा है बेटा वो अपना फ्लाइवर बीज है ना उसके सामने ही तो है तुझे पता है तो हम लोगों को शाम को ले जाएगा अम्मा मेरी अम्मा सरदर्द हो रहा है अरे शालू की सगा ये बेटा गहने खरीद रड़के वाली बी तो आ रहा है मैंने चलूंग अम्मा चलेकर अन बहुत नहीं जब देखो जरूरी काम होते हैं इसके allah अना जोगे काम नहीं है लाओं क्या मैंने जाओंगा चाहिए तो आप जाए हैई हाथ हटा मेरा रूम चिनकर मुझे वाच्मन बना दिया तुने अब मेरी बाई चिनकर मुझे ड्राइबर बनाना चाहती क्या है महाँ डा लूगा चला अरे बेटी तुम अफिता कॉलेज नहीं गई अभी जा रही हो उंकल कैसे जाओगी ए चिंटो इस लड़की को जरा कॉलेज तक छोड़ाओ आरे यही सोच रहे थे आपने कह दिया पेट्रोल के लिए पैसे दे दो बहुत पहले दे चुका हूँ मेरे पिता कंजूस्नी मुख चलिए मेडम कॉलेज चलते हैं आती हूं और वैसे तुम इतना पढ़ लेकर किसका भला करना चाहती हो बताओ बताओ अच्छे से पढ़कर डॉक्र बनना चाहती है अच्छा मडर करने के लिए लाइसेंस की तैयारी कर रही हो अच्छे यह बताओ रात को मुनमी शिला आई कि इसा सब्सक्राइब करने के तो उसने कुछ नहीं कहां है हाँ हाँ बहुत अकेली हो जा रहे हो आइज शक dispiconर घर रहे हो रास्ते को व्हारा qualcosa आई चाहें ःको लोगों को साथ में रखते हो तुम अलएडी मैं उनसे बेटर लगता हूँ इसलिए शोरूम के सारे चीज़े बाहर रखें कोई एक चीज़ खर जाएगे अरे चुप रहो बेटा यह ज़रा पहन के देखो पसंद नहीं है मा अचीज़े कैसे लगा कि यह भी पसंद नहीं है तो और क्या चाहिए बैटी आपके बहूं को को सिलिक्शन पसंद नी आप कुद dieta ई कर लूग को क्या पसंद आ है मिरे जीज़़ी को अच्छी तऱ पता है मैं और कि पसंद क्या जानों अच्छा बिना पता चला ही ट्राफिक पुलिस की तरह पीछे से सिगनल दिखा रहे हैं वो तो क्यों जीजा जी मेरी बैन को अभी से इशारब पर नचा रहे हैं अजना बंद करिए जल्दी काम करना है बाभी आप जाकर उसे डायमंड रिंग को सिलेट करो हम वहां सिलेट करते ही आ जाएंगे जल्दी करो जल्दी आप आम सॉरी अधिया यस में लेटिस डायमंड रिंग दिखाए वन मिनिट मैं लेकर आता हूं अय है अच्छा लगा ना अभी तक देक्टी नहीं रिंग नहीं टच उसने तुम्हें ध़क्रादिया बहुत अच्छा लगा ना अंजान मत बनो सच्चाई लड़की को मैं नहीं जानती जानती नहीं तो धक्का मारने वाले को थपड क्यों नहीं मारा पसंद आया क्या उसने तो गलती से है गलती उसकी नहीं तोने जान बूच कर धक्का मारा है आप ऐसी बाते क्यों करते हैं अगर मैं नहीं देखता तो कितना अच्छा होता सोच कर मन ही मन मुझे गालियां दे रही हो ना अब यह क्या कह रहे हैं उसने तुम्हें धक्का मारा तो कुछ ने कहा और मेरी बाते तुम्हें फील हो रही है ना मा इधर ही देख रही है नाटंकी बंद करके आसो पोछ कर आजाओ कि अब बबल गम हाओ मेनी बबल गम यूवान चाचा जी क्या है हम को एक अच्छी कहानी सुनाओ ना कहानी घर-घर की अभी बताता हूं कौन सी कहानी सुनों के बच्चों कोई भी नहीं दिसुन दिसुन व वह साथ बच्चे शिकार पर जाकर मचली आला है वही ना यह कहानी किस ने सुनाई तुम्हे यह भी कोई कानी है चोटे दाड़ जब को क्यों डॉड़क्ट अब्भी समझा मैं दाधर जी आप में समझा था पर आप में हमें हमें भी जन्रेशन गैप आपको कहानी मैं सुन पूतनी का शुरूबात ही इतनी भैंकर है मैं पूरा सुनंका जो क्या होगा बच्चा तुम दो कांटिन्यू करो और उसके बाद भूतनी मेरे पास इतने सारे अश्ट्र है कि मुन्नी शिला तो क्या दादी भी आजाए उनकी तो कुछ नहीं बिगार सकती कॉनवे लाइट्स आफ एक्शन अरे चिंटू मैं हुँ तेरी मुन्नी शिला अरे बेटा क्या हुआ आज कल भूत कहा होते हैं तु पागल हो गया है कोई बुरा सपना देखा होगा तुने शैतान के सपने में भूत कहां से आ गया तेरी जात का बैदा मारू थंडा पानी पी और जाके सोजा बिटा बड़ बबाबा प्राबलम सॉल्व हो गया आप जाके सोजाईए मैं भी सोजाओंगा मेरी जान मुन्नी क्या है आज मैं महान गुरुजी से मिलका आया हूँ तेरी मनो कामना पुरा करने आया हूँ बिना अर्मान के कोई भी लड़की कुवारी मर जाती है तो यहाँ दे ऐसे ही वो सफेज साधी पैनकर बटकती है इसलिए किसलिए वो अर्मान पुड़ा सा मुझसे बचकर कहां जाओगी इस चिंटु को क्या समझती है एक आख वाला राक्षस अब मुझसत में कौन बचाएगा बताना प्यार करती हूँ मुझ को खोलो ठीक से बताओ मैं तुम से प्यार करती हूँ है बाप्र प्रीजिए अफ हालो कर दो कर दो कर दो अज़र कर दो कर दो यह क्या कर रही हो भावी कल घर में सगाई होने वाले सभी लोग खुश है और तुम यह क्या कर रही हो मेरी वज़े से घर की बदनामी होगी भावी ऐसी कौन सी बात है बताओ ना सजाई की कपड़े खरीजने शौबिंग सेंटर गई थी रेसिंड रूम में कपड़े बदल रही थी वहां किसी ने हीडिन क्यामरा से मुझे शूट किया है अब मुझे ब्लाइक मेल कर रहा है और हर दिन फोन करके पत्तमेजी से पेश आ रहा है अगर मैंने उसकी बात नहीं मानी तो मेरे अश्ली फोटो इंटरनेट बर डालेगा तेरे भाया को कॉपी भेजेगा ऐसे कहता है इसलिए तुम मर जाओगी क्या इसमें तुम्हारी क्या गलती है भाया को बताना चाहिए था अपने भाया को तुम नहीं जानते हो शादी के बास हम दोनों की बीच में को उनको बताने से अच्छा है मैं अपनी जान दे दूँ क्या भावी अपने बच्छा को मेरी तरह आनात करना दना चाहती हो फिर कभी ऐसा नहीं करना तूम सब कुछ भूल जाओ मैं उससे देख लो का तुम्हारा बॉस कहा है उपर है सर आपको और अपनी मां की सीडी बना कि उसको भी ब्लैक मिल्क करता है क्याने कुट्टे हुआ हुआ है जल्दी से बता ने को सारी हजया तरकर ते हाथ में दे दूगा चल निकाल कमी ने कुत्बित आच चुमा रहे बता निकाल अजिए शीडिया लिकाल लेदो सब लेदो येस लिडी तो मैं तोड़ाए मेरी फैमिली का नाम बदनाम हो जाएगा इसलिए फुलिस किस नहीं कर रहा हूँ आगे से ऐसी गंदी हरकत क्या ना तो आख लिकाल कर हाथ में दे दूँगा अजिए प्यूए जिए जुश्गा आज के बालें सुट्व गजा है शीट अजूँ है किसा रहा हूँ पिल लेने मारा नमस्कार नमस्कार आये आये श्रीमान दूले वालों को ठीक समय पर आने के लिए कहा है ना उन्हें लाने के लिए चिंटू गया है ना नमस्ता अंकल जी तुम बुरुशोत्तम के बेटे हो ना हां ये उनकी फुश्च नसीबी है ऐसा कौन से काम करते हैं सब को मैं ही करता हूँ उपर नीचे आगे पीछे आजू बाजू हड़ी पसली सब कुछ रिपयर करना सब का मैं ही करता हूँ मतलब अपने दिल के राजा हो अरे अंकल इच भी बहुत मसा किया है आये बैठी बैठी वे एंकेजमेंट मेरी है मेरा भी टाइम आने वाला है क्यों तुझे अभी तो कोई सिगनल नहीं मिला क्या मिला तो है बस सिगनल मिलती अपनी गाड़ी भी पड़री पर चल पड़ेगी श्रीमान हमारी सारी तैयारी हो चुकी है लड़के वाले आजाएं तो सगाई शुरू करें लगता है लड़के वाले आगे हैं चलो स्वागत की तैयारे करो यह लोग यहां क्यों आ रहे हैं शुटी रुख जागे प्लीज प्लीज आप लोग अंदर क्यों आ रहे हैं रुकिए वो चिंटू का डूड़ो उत्वे भाई वो देखो आई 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 पदा रही है आए यह तुने क्या कर दिया चले जाए यह से तू कौन में कर दो है कि अ इस टे सुचे वब के तूप भूप हू भूपा हू झार सुचे के तूप कर दूप ह के तूप लूप भूप हू रहल रहा हू है अन्गल ची अन्गल जी आप क्या है कियो हुआ हमारे अच्छी खातिरदारी हुई जै चली हुई देखिए हमारे मुझे कुछ नहीं सुना चलो अब यहां से मैंने कहना चलो चले जाओ यहां से जाओ आज तकतिरी गुंडा-गर्डी बाहर थी अब घर में होने लगी निगल जा यहां से वो गलत था पापा इसलिए मारा क्या गलत किया उसने गलत किया तो ही तुने मारा न उससे क्या गलत किसे मताओ आद कि ये क्या बताएगा भाईया इसे जनम देकर मेरे गलती की है पापा चुप कर मुझे पापा मत बोल भागवान सवान मेरे भाईया के गिरेबान वर बाजार का गुंड़ा हाथ डालता है हाँ उसी वक्त किस घर की इज़त मिठी में मिल गई निकल जा उरुषा तम नहीं भा आज इसकी वज़े से इतना अपमान हुआ आपके आगे हाथ जोड़ता हूँ मुझे रोकना मत है सुना नहीं निकल जा यहां से निकल जा क्यों रे बेहन के सगाई तोड़कर बेशान के तरखियों खड़ा है जाना यहां से अरे तु इस घर की भलाई चाहता है तो निकल जा निकल जा यहां से अभी तक तो तेरी मान नहीं थी आज से तेरे बाप भी मर गया निकल जा ना जाने क्या पाप किया था तो तुझ जैसे अवलाद को पैदा किया निकल यहां से निकल जा मैं जज प्हुंदब लुक लुक कि यह लो कि अरे जाजा यह खटारा गाड़ी मैं रिपेर करूंगा है सलाम वालेकुम छोटू भाई अलवस्ता साब रेडी है हाँ साब रेडी है सर इस कार को जस हजार में भेज कर और नभे हजार डाल कर एक दूसरी लही कार खरी लिजिए इसे बेच नहीं सकता छोटू भ को यार कार को उसके बाद एक दिन बहुत गडबळ कर दिया काढ़ न है चोटू मेरी पत्नी निसकी निए चिक से देहलाई की क्या कार को वाद मे पुलिस ने मेरा यडरेस जुडकार घर पर लाकर छोड़ दिए सर इस पार सही बताऊंगा फुलीस इसा कार किर आय थी, ना? करेक्ट मेरे पतनी को छोडे बिना, मेरे कार को छोडे बिना, मैं ऐसे पैसे छोडे जा रहा हूँ टेंसर मत लिजिए सर, सब की अपनी अपनी टेंसर होती है इप नारियल आरे ले बप्पू आई, इस नारियल से कोई फायदा नी, जानने दो ना भाई बबावास बंकर, निनान मेरे रन पे आउट हो जाऊंगा सोचकर सेंचूरी मारे बिना सचीन छोड़ देगा क्या, मैं भी सचीन जैसा हूँ, अब देखना अचागा जाए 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 देखा तुन्हे, ना यह फूटने से कैसी आवाज आई, अरे तू नहीं समझेगा, रेट चिंटू, जो कुछ हुआ से भूल जाए यार भूलना असान नहीं है यार, तेरे पिता ने कभी तुझे घर से बहार निकाला है मैं भी तिरी तरह रिष्टों की एहमियत नहीं जानता था उनसे जुदा हुआ तो पता चला, दर्द क्या है, कीमत क्या है भावी और भानू आ रहे हैं आये भावी, इस चुडल को लगे कहा घुम रही हो, डरा देगी मुझे माफ कर दो, मेरी वज़े से हुआ न मुझे क्या तकलीफ, पापा जरा सा नाराज हो गया और घर से निकाल देए इतनी सी बात है, और क्या तुम्हें सब कुछ आसान लगता है, मेरी खातिर, तुम क्यों तकलीफ उठाओगे तुम्हारे भाईया को मैं सब कुछ बता दूगी भावी, बताओगी तो क्या होगा पता है, भाईया का शक और जादा बढ़ जाएगा और कहीं बड़े पापा को पता चला तो भाईया को घर से निकाल देए लोगों में बदनामी हो, तब तुम्हें ही निया, बड़े पापा को भी सर चुकाना पड़े आप दुनों के अलग होनों से, मेरा अलग हो जना बहतर है मेरा सगा भाई भी होता तो मेरे लिए इतना नह करता तुम्हें किन शब्दों में शुक्रिया कहूं समझ नहीं हा रहा है या भाई, ठैंक्स कहा कर मुझे पराया बना दी हो, तुम्हें एक बात पता नहीं मेरे बगर मेरे पापा रह सकते लेकिन मेरे बड़े पापा नहीं कली मुझे बुला लेंगा और मैं आ जाओंगा ए मुन्निशिला, मेरे भावी का ख्याल रखना, जाओ भावी जाओ भावी, मेरे फिक्र मत करना, जाओ भावी भावी, आप एक बार इन डॉकुमेंट्स को देख लिजे, अप प्रूवल के लिए भेजना है बाद मैं देख लूँगा पुरू, पहले तुम जाकर चिंटु को घर ले आओ अनात की तरह बाहर क्यों रहेगा पहने तो भावी, तकलीफ होगी, तब जाके उसे जिन्दगी कैस्तियत मालूम बढ़ेगी उसके बगेर तो घर सुनासा हो गया, देवरशी वो आएगा तो इस घर की इजद चली जाएगी, भावी भावी, आपकी बात हमेशा मानते आया है इस बार मेरी बात मान जाएगे अरे छोटी उस्ताज, तेरी बात ही अलगे, लोगों की मदद करने में तेरे बात बिलगेट्स का नमबर आता है बिलगेट्स, उसकी दुकान कहा है? मारू क्या? उसका दारू का ठेका नहीं है, वो एरोपलन का मालिक है उसने सारी जादा दान कर दी ऐसा पेपर में आया था बाई, मुझे भी एक गैरज दान करके आपका भी नाम पेपर में आने दो अगर गैरज तुम्हें दे देगा तो पेपर में नहीं आएगा बल्कि कंगा लोग के थड़क में घूमेगा क्या बोलते है चुडबाई? मजा कुड़ाओ यार, तुम दोनों मजा कुड़ाओ मुझे गुस्ता नहीं आता भाग या से गयरे चाहिए बस बस रुको अरे बापरे, वो इसी तरफ आ रही है यह लोग है? हमारे पिले सोसे तकलिफ है क्या? नहीं यार आएगी तो पूरा पी जाएगी यह भी पीती है क्या? एक बार पूरा क्वाटर एक गुण पर पी गहीता अरे बापरे, बोतल चिपा देता हूँ अरे यार बोतल में तो पानी है, दारू ग्लास में इसे चिपा देते है हाई हाई आप लोग क्या कर रहे है? इसके सरगी कजम लोग पी नहीं रहे थे, बस चकना खा रहे थे चिंटू का है? पता नहीं, बाहर गया है जहां भी गया हो आएगा न यहीं बेट करें यह यहां क्यों बैट गयी? बैटिये तो ठीक है, अपना कोटा कहीं गटक में जाए हम बाहर चलते हैं, बोरो के खुद बखुद चली जाए अगर बज़या खा गई तो जारो बज़या वही कफी है अच्छा तो चलो, ओके अधी आते हैं बाए चकना तीका लग गया बाबरे, बॉटिल का पानी नहीं पिऊंगी लोग तब अधा अधाबरे ऊधर देको थे थरा शराब पिये जा रही है यह कैसी ब्यूरी है कोई शराब पीने कभाद चकना कहता है कि चकना खाटरे शराब पी रही है छोंदी इसमत क्यों यार, क्या हुआ आरे यह जान के कर रही है जाने में कर रही मुझे कुछ पता नहीं यह लड़की फिर से पी रही है यार उसने फिर से पी लिया वो फो यह बात उससे जागे पूछ या तु यह आगी वाई है तुम्हार लिए एक्वेंस हो गए गाव जाकर आराम से पापा को लस्तरी के बाने बताऊंगी इन्हें ने यह सर्दिया क्लिया अपनी भु आगरात में बीच में शादे की बात भुल किया वो भूली नहीं यार चली हो गई है तुझे निशा हो गया चल तरह निशा उतारता हूं चल आजा एक नमस्ते नमस्ते चोड़ो जाके मेरे भांजे को देखो तुम मैं कब तक ठीक हो जाएँगा पीद ठीक होने के लिए एक प्रवार लेड़ी तुम्हारी वज़ों से अध्मारा हो गया विज सालों से जो का मुझसे नहीं हुआ तुने कर दिखाया वोजगर से एक आदमी बहर या जाने से मुझे सुकून मिला है अधिक इसा शोर है कौन है वो लोग ग्रहक है नहीं ग्रहक है जिन्हें हमने फ्लैट बेचा फ्लैट के ग्रहक इनकी तुम्हारी आप रुकिया मैं देखता हूं अधिक पर नहीं है आप लोग 10 मिनट पहले आते तो मिल जाते आप लोगा और क्या बुरा होना है वाई एक हाट तूटा है अंदर वाले का पाय तूटा है इनको मारना कुत्ते को मारना बराबर है जाओना वाई करेंगे अंदर छुपा हुआ है और तुम कैसे बंद कर लुगा तो टुम्हार इस जबान खिश लूगा पहले आपकने पईसा नहीं से असमें कर देंगे मीडिया के सामें तुमारी कंपनी भी बंद करवादेंगे चलो बाई चलो याद रखने एक अपता ची क्या है जीजाजी ये ये साड़ा क्या बिखारी भी मारे मुँपे थूख के गए हमरा बर्बाद कर देना चाहता है उराम के सन्वा ओकरा हम दिखाएंगे कि बर्बाद इकर सक किया जाता है वो पूर्शोतम इसी मार्केट में है कि अब उसे मार डालो अरे सुन यार हाँ अब चेन गिर्वी रखके दारू भी ना जरूरी है क्या चोटु उस्ताथ बहुए दिनों से पीछे पड़े हुए थे कि तेरे घर में कुछ नहीं कहेगा मुझे क्यों डाटेंगे चेन तो चोटु की थी है अरे ये बिल्ला का भ कि अब यार अरे तो ढोगने जा रहा था ना वापस क्यों आया वहां देख पापा खड़े हैं एक बर इसे पिटा था तो घर से बाहा निकल दिया दुबारा देख लिया तो अगर देखेंगे तब ना रहा जिंदे की फर घरनी आना देंगे मेरे हिरो के करण वो विलेन ब एंग। कि आप आप कुमानने के लिए आए था आप कुमानने के लिए आए था कि आप कि आप कि आप कर दिया ना तो क्या खतम करेगा अगर मेरे पापा के बाल को भी आप लगाया ना तेरे बोटिया करके फुट्टो को फिला दूंगा सब को काट के रख दूंगा मेरे होते हुए मेरे परिवार का कोई कुछ भी ने उखार सकता है ना मर्द साले अरे चिंटो अंधेरे में क्यों बैठे हुए क्या हुआ पुरु शुत्तम सोचा था वो घर से दूर रहेगा तो बदल जाएगा लगता है वो इस जनम में नहीं बदलेगा वो जरूर बदलेगा मुझे उस पर विश्वास नहीं है उसके इन हरकतों से मैं किसे को मुझ दिखाने लाइक नहीं हुआ ऐसे बदना में से तो अच्छा है कि मैं अपने जान दे दूँ हुआ सर आपके तब यह ठीक है ना ऐसी बात नहीं है अटो तुम लोग क्या सटल करोगे काहीं चोरी करोगे या काचात लागा कर दोगे चला है क्या है यह सब कौन है यह लोग सार हम क्रिकेट बुकीज है इन दोनों ने 2020 क्रिकेट मैच में दस लाग रुपए का सट्टा खेल कर सर के हार गए हम अपने पैसे मांग रहे हैं तो यह हमें इदा उदर घुमा रहे हैं परिशान कर दिया यह क्या किया तुम दोनों ने हमको पता है कि पैसे कैसे वसूल किये जाते हैं हम लोग आपके ऑफिस तक आ गए हैं आपके घर पर भी पहुंचेंगे याद रखिएगा इसलिए हम आपको चेताम जी देने आए हुए हैं सर प्लीज प्लीज सुभाष चंदर जी सर इन लोगों को पैसा दे दीजिए ठीक है चलिए चलता हूं सर क्या है ये क्यों क्या है ये सब मेहनत से कमाया हुआ पैसा काफी नहीं था जो गरत काम करने लगे हम पर हमारे कंबनी बर बहुत विश्वास करते हैं लोग इस बद्लामी का लोगों को पता चलेगा तो तुम हरे बाबा जीप आएंगे वैसे तुम्हें कमें किस चीज की है हर जरूरत तो ही तुम क्या जरूरत पूरा करोगे ये मेरे पापा की जाएदाध है तुम अपना पैसा नहीं दे रहे हो न। हमारा पैसा हमकुछ भी करेंगे हमें रोखने वाले तुम कौन होते हो डॉक्टर फस्ट अटाइक में इतना सीरियस होना इट सब्सक्राइब करें इस वरी रर केस क्या उसने कोई शॉकिंग जिर सुना है ऐसा कुछ सुना नहीं डॉक्टर अपने पेटे के बारे में चिंता करते रहता था उसके बारे में सोच कर हूँ इसकी हालत हो गई होगी इस वरी क्रिटिकल मिस्टर रामकिशन चाहे जितना भी पैसा लगे किसी भी तरह मेरे भाई को बचा लो डॉक्टर आइसी बद्ना में से तो अच्छा है कि मैं पिजान दे दुखिया जिन्दा है या मर गया यही देखने के लिए हो ना बड़े पापा तेरे जेब में तो पैसा रख पाया लेकिन तेरे दिल में प्यार नहीं रख पाया बेटा तुझे देखकर उसकी अधूरी जान भी चली जाएगी हो सकता है तुझे बाप की जरूरत नहों लेकिन मुझे भाई की जरूरत है जरूरत है है झाल झाल क्यों चिंटू यहां क्यों बैठे हो मेरे वज़े से यह सब हुआ है आपको कुछ नहीं होगा पिता जी हिम्मत रखिए सब ठीक हो जाएगा ठीक होकर किसका भला गुरू बैटी अपने इकलोते बेटे को तो सही रा दिखा नहीं सका चिंटू को बुरा मत समझे पिता जी ऐसे बेटे को पाने के लिए आप में बहुत अच्छा करम किया होगा मोना होते तो आज मैं आपकी सामें जिन्दा नहीं होती तुम क्या कह रही हो बेटी सगाई के दिन उन्होंने जो जगड़ा किया था मेरी ही सर बचाने के लिए मैं शालू की सगाई के लिए कपड़े खरेदने गई थी तब ही उसकी गलती ना होते हुए भी आपने उसे डाटा मारा चिन्टु सर जुगा के घर से निकल गया सिर्फ मुझे बचाने के लिए बिता जी आपको चिन्टु पर गर्भ होना चाहिए ना किशार मिन्दा मैं अभी उसे देखना चाहता हूँ बेटी चिन्टु तुम्हारे पापा तुम्हें मिलना चाहते है सच कह रही हूँ तुम्हें तुरान पुला रहे हैं चल्दी जाओ पापा यह जा है यह आप क्या कह रहा हैं तुम्हारे बादे में सच्चाही जाने तक मैं जिन्दय कुछ नहीं होगा कुछ नहीं होगा अब मुझे कोई चिंता नहीं है बेटा मैं अपने बेटी का चेरा देखते हुए आखे बंद कर लूगा ऐसा मत कहीं पापा इतने दिप तुम्हे समझ नहीं पाया बेटा हमेशा सोचता था कि तुमने मेरी लिए कुछ नहीं किया और लिए तुम्हारे लिए क्या किया है एक बाद मेरी शुल था पुराणीबात को भूल जए एक बाप मैने तुम्हे क्या दिया बेटा बढ़ार जिम्मेदारीय । दे रहा हुआ है तुम्हारे दोनों भाइगलाथ रास्ते से पैसा कमाना चाहते हैं बाता है पापा बड़े पापा की ही फासेट करना जरू तो रून दो पापा डॉक्तर डॉक्तर पापा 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 करना अझा रॉक्तर करना ड्यर्य कईकटर करना मetztर लुक्तर आपके अलावा उस पैस दुनिया में कोई नहीं है वो सारे रिष्टे मेरे भाई के साथ रात दुने अब वह नहीं रहा तो मुझे किसी की जरूत नहीं है स्वामी ओपन करो आप जब भी मंदिर आते हैं परसाद देने के अलावा आर्तिक थाली में चवनी भी नहीं डालते हैं फिराज दसला क्यों डाले हैं पचास लाग खर्च करके भी हम पूर सुक्तम को मार नहीं सकते हैं हत्यार नहीं खोन नहीं केस नहीं पैसा खर्च भी नहीं चुटकी में जान ले लिया इसका आज ही फचला कर लिया भगवान ही हमरा पार्टनर है आपकी खुशी को देखकर लगता है कि भगवान के सर पर भी सोने का मुख़ चल जाएगा मुख़ उटा तो का उसका पूरा परिवार बरबाद हो जाएगा तो सोने का मंदीर बनाऊंगा उसका भाई तो मर चुका है तुर राम की सनवाखो और दिन एक प्राब्लम देके तणपाऊंगा ए छोटू भाई क्या चोटू भाई अरे मोले का गुंडा हूं क्या ऐसे बुलाती है पर यहां आई क्यू है क्या बात है घर से भाग आई हो क्या तुम पागल हो गया इसके अच्छे बुरे का ख्याल मुझे ही रखना पड़ेगा ना ये सामान उपर रख दो मेरे गैरेज को धमशाला समझ रखा है क्या जिसे देखो मुझ उठाया जा रहा है पापा को अपने प्यार के बारे में बताने से पहले वो मेरा रिष्टा कहीं और देखने लगे लेकिन मैं तो बहाने बनाने में एक्सपर्ट हूँ ना और पढ़ाई करनी है ये कह कर यहां चली आई यहां नहीं रहएगी तिरा रेकमेंडेशन नहीं चले। पहले से प्रोब्लम से हैं मैं कुई प्रोब्लम नहीं हूँ तुम अपने कम्रे में सोजाघू ऊपने कमरे नहीं है तुम अपने कमरे 주고 सुझाना थो कि रे racist जलते हैं अब आई दो बमेद हो कि अगया है अकेली ही है लगता है गोов से आई है चलो पूछते हैं चलना यार परी लेखें चलना यार जलते हैंक चलते हैं चलूँगी, यह क्या या, पूछते यहां कर दी, आइटम है या, देखता नहीं है क्या, रेट की बात पहले कर ले, बात में जमिला नहीं चाहिए, कितना, रेट कितना है बता दो, वो मुझे पता नहीं, ऊपर मेरा आदमी है, उससे जाके पूछे, ऊपर आदेट करने वाला है, कौन है भाई, कौन हो तुम लोग, इतनी रात को या कैसे, बाहर जो खड़ी है, उसका रेट कितना, पुछ ले आए ते, बाहर कौन खड़ी है पपु, ओही भाई, बाहर पुरानी हिरो हन्दा है न, उससे बेजा लो, ए सुन, खरीदने का कोई टाम नहीं क्या, जब च पसंद आया क्या, सूपर है सर, चल्दी से रेट बताईए, हम रुक नहीं पार रहे है, इतनी पसंद आ गई क्या, तो पंदला हजार देदो, फिट्टीन थाउजन, फिट्टीन थाउजन बहुत ज़्यादा लग रहा है क्या, अच्छी कंपनी की है, बहुत कंपटेबल र की पकड़ेगी, सारे पिपर्स केलियर है ना, पिपर्स, आया रर्सी को, एंशोरेंस कर अफिर है सब केलियर है बता रहा हूँ ला जावन इसके बारे हुट बात कर रहे है, वह बाहर जो लडगी खड़े इसके बारे हमना, बाहर काउंसी लड़की है? इतनी देर से उस लड़की के बारे मात करें थे तुम लोग उस गारी का ओनर मैं नहीं भाई अंदर सोया है रुको बुलाता हूं ए तेरी गारी का ग्राक आया है भानू के लिए तीन ग्राक आया है अरे सर रेट तो बताईए ना हमें क्यू मार रहे उसी लड़की ने तो बोला ता रेट के बारे मारे बातकेंदी के लिए अरो जाकर अपनी आइटम से फुछ ना ये रेट बेट का क्या चक्कर है तो क्या करती तुमने तो कमरे में आने नहीं दिया आने नहीं दिया तो महले में दुकान खुले अब भी कमरे में नहीं आने दिया न तो जो भी आएगा उसका साथ चली जाओंगी आफ़त की पुडिया कहां से आ गई रेलवे स्टेशन में ठीक है, आंदर चलो. Sir, उर्षद आमजी ने हमारे कमपनी में इंसुरिंस किया था. पेपर्स देखके सिखनीचर कीजिए. मेरी साइन किसलिये? नॉमिनी आप ही है, Sir. उनकी डेथ सेटिफिकेट बाकी की डॉक्कुमेंट से करेडी हैं, तो कर ला कर ले जाओगा. अथो, Sir. नमस्ते राम किसंजी. दूस्पन आपके घर क्यों आया सोच रहे हैं, असुब हुए घर में सुब कारे होने से सब अच्छा होता है. जाने अन जाने में, हमरी वज़ा से आपकी बेटी की सगाई तूट गए. हमरा एक लोता बेटा है, नू? आपको इतराज ना होतो, हमरा बेटा से आपकी बेटी की साधी करवाएंगे. शेतानी दिमाग चलाना तो कोई इस से सीखे, हरामी कहीं का. वो लोग ता आपका रिस्ता तोड़ कर गए हैं, मगर हम जोडने आये हैं, घर आये महमान को बेज़ज़त करना हमारे रिवाज में नहीं है. वो भाई तक पुरानी बाते भूले नहीं हैं, आप तो समझाओ अपने पिता जी को. हमारे पिता जी अभी चाचा जी के मोत के गम में डुबे हैं, हम उनसे बात करके माना लेंगें, आप जिन्तमत की के लिएका. ये तुम क्या कह रहे हो भावे? है, किसने इस गुंडे को अंदर आने दिया? बाहर निकालो इसे. अंकल जी, मेरी बात तो सुनी है. मैं कुछ सुनना नहीं चाहता. चुप-चाप चले जाओ. उस दिन जो कुछ हुआ उसका करण मैं और मेरा गुस्सा. मुझे मारी ये पिटी. लेकिन मेरा गुस्सा मेरी बेहन पे मत निकालिये, प्लीज. जो भी हो, मैं अपना फैसला नहीं बदल सकता. तो बेटे के मर्ज़ी के बगएर उसकी शादी करेंगे? मुझे अपने परिवार का मान सम्मान भी देखना है. मान सम्मान तो हमारे भी है. मान सम्मान की बाते तेरी जुबान से सुनकर मुझे हस्या रही है. तपोरियों की तरह घुमने वाला तू एक राजा है, और तेरे बड़े बाबा महरा राजा है. क्या परिवार है तेरे र मारी है सर, रुक क्यों है, आपका गुस्स ठंडा होने तक मारी है। अब का गिरवान पकड़ा तो आपको इतना गुस्सा है एक बजार का गुन्टा मेरे बड़े पॉपपउपे हाथ डाला तो मुझे पे इतना ही घुस्सा आया था सर आप बड़े लोग है सघाई तोर सकते हैं लेकिन वो दुन आपस में प्यार करते हैं सर द्या करके मेरी बेहन को आपके घर की बहू बनाईए सर अगर आप मुझे से अभी नाराज है तो मैं आपके पैर बढ़ता है अरे नहीं, नहीं, नहीं अपनी बेहन की खुशी के खाते तूसरों के पैर पढ़ने वाला गुणना नहीं हो सकता ये शादे तो अपने हाथों से करो बेता नहीं सर, जब तक मेरे बड़े पपा मुझे नहीं बुलाती आशिर बाद दने का नसीब मुझे नहीं हो मैं रहू या ना रहू मेरी बेहन के शादे धोमधाम से होनी चाहिए जरूर होगी, तुभारे हाथों से ही होगी क्या शालू, तुम भी ना छोटे बया से मिले बगयक जा रही हूं कम से कम उससे एक बार तो मिल ले तो आपके सामने कैसे आ सकते हैं, जाते ही फोन करते हैं, चलो एक्स्क्यूज मी मेडम, सम्बडी इस कॉलिग यू चरी आप नहीं जाए तुम झालू मेरा जाए समझनी यार अंकल आपको केसे बताऊ आपकी बेटी भानू हमारे चिंटू के साथ गुम रही जब वो हमारे घर आई थी को चिंटू ने इसे बहला अपस लाकर अपने जान में फसा लिया था बानू जब से गाउं से आई है एक दिन भी इस घर में नहीं रही अंकल सुना है कि चिंटू के किसी दोश के गैरज में रहती है उस गुंडे के साथ अब हमारा कोई संब्ध नहीं है कल को कुछ हुआ तो हमें दोश मत दीजिएगा आपकी बेटी को समझा भू जाकर अपने गाउं वापस ले जाईए ठीक है बेटा चाचा जी चिंटू ऐसा लड़का नहीं है चाचा जी उससे बदला लेने के लिए वो लोग आपको भड़का रहे हैं चिंटू बहुत अच्छा लड़का है मैं सब को जानता हूँ बेटी हमेशा आपके घर में रहती हूँ कहकर मेरी बेटी मुझे जूट का करती थी लेकिन भानू के वहां पहुंचते ही जिंटू ने मुझे फोन कर दिया था आज कल बिना बताये बच्चे शादी कर लेते हैं शादी करने के लिए मेरी बेटी उसके पास गई तो ले जाओ कहकर फोन किया तभी मैंने फैसला कर लिया वही मेरा दमाद होगा अगर जिंटली आओ कहा तो मैंने कुछ और समझा था अगर जानता कि ये बात है तो मैं नहीं आता चलता हूँ मिटी हलो मैं कल्यानी बोल रही हूँ पापा तुम्हारी और चिंटू की शादी के लिए मान गया है सच में दिदी अगर तुम मेरे पास होती है तो मैं चोर से चुम लेती ये चारी चुम्मिया शादी के बाद चिंटू को देना कि मरे बाओ आप रहां हो गया हुए जश्ञ मेरे साथसाथ मेरा भाई भी पागल हो गया इसलिए जश्ञ मना रहा हूं एक पुरसोत्तां क्या मर गया भगवान ने हम पर दया कर दी ये सोच कर बहुत खुश हो गए थी उसकी मोच से हमें क्या मिला उसके घर में शादी का खाना हमारे घर में श्राद है उस दिन तुम्हें पूरे गाउं से पिटवाया था और आज प्लैट करीडवे लोग तुम्हें मारने के लिए इंतजार कर रहे हैं जो घाव लगा है उस पर मरमी लगाते रहोगे या पलट क कर वार भी करोगे नमस्ते सर नमस्कार कोट का एस्टे आड़ है इसलिए यह विवाजी जमीन है आनुनी तोर पर यहां पर कोई यह नहीं हो सकता पिटिशन में पेपर्स बहुत स्टॉंग है सर लैंड उनकी ही है ऐसा रजिस्टर में कंफर्म पता चल रहा है सर स्टे और कैंसल करने के लिए जितने भी रास्ते हो सब बताई है जन निवास कंस्ट्रक्शन किसी भी कीमत पर रुखना नहीं चाहिए हम भी कोट जा सकते है सर लेकिनों कब किलियर होगा कितने साल लगेंगे पता नहीं सर अगर हम तब तक रुखते भी हैं तो फैसला हमारे हक नहीं होगा ये कंफर्म नहीं है मैं सब की गुलामी करके मिनिस्टर बना हूँ हर वक्त प्रजा सेवा करूंगा तो एलेक्शन में लगाया हुआ पैसा कब असुल करूंगा पैसों के बगार कुछ नहीं होता है जाओ यहां से ऐसे लोगों से मेरी बढ़ जाती है अरे बिचारा मिनिस्टर है इसको भी खान इसके जरूत नहीं मुझे कैंसिल करो नेट अरे फोन बज रहा है पूछ कितना देखा वो पूछी है हलो मैं हूँ यार तुरे मिनिस्टर का जीजा फोन उस गधे को देना आपके जीजा जीजा जी पैसे आ गया क्या ट्रक भर भर क्या आया आजा उसके साथ तुझे भिया प्रक्यों के साथ रंगरलिया शूट करके कैसर पर रखा है ऐसे फालतों दमकिया मैंने बहुत तुनी है साड़े 11 बजे उनियन लीडर्स की मेटिंग में जाने से पहले तेरा सारा भांडा फोर दूँगा तुझे मंत्रीबत से हटा के रहूंगा मैं जहां कहूं अगर वहां तू आएगा तो खुल कर बताओंगा अरे काओं मेरे स्वामी यह लो मैं आ गया प्रभू किशन बगवान कहा हो तुम अवाज तो बासुरी तो बजाओ अवाज तुकर मैं चैल लूगा मैं मामा गंस मामा यहां देखो वाओ प्रभू कैसे है क्यों मामा सारे बारतियों को लेकर शादी में आयों क्या नहीं तो कैसर्थ मिलते ही मुझे मारने के लिए ले आये हो परसनल सीगोर्टी है प्रभू हालक पतली है पर तुम तो लालकार में बैठकर फाम हॉस जा रहे थे ना जब मीडिया बारे पीछे पड़ते तब यह सा कुछ नहीं है पर शर्मों की तरह जो रिश्वत मिल रहे हैं उसको लेकर करके बैंकोग में बन रहा है होटल को पूरा करने के लिए मैं पापल बेल रहा हूं नकली पासपोर्ट से लड़कियों को फॉरण लेकर जा रहे है उसमें कुछ मिला नहीं किया मामा कौन ले जा र और तुम भी यही है ना जासूसी कैमरा मैंने सब कुछ तेरे हिसाब से बता दिया ना और कुछ तो बाकी नहीं रह गया मेरे भांजे इसके बल्बुते पर तु मुझे और मेरी मरिश्टर की कुछ से हिलाना चाहता था स्थायाले बताता हूं एए खाप में कर दो इसको कर दो अब को नहीं बचा आप अब को नहीं बचा आला उक्स है लगता है हमें भी निकलना चाहिए तो पीछे से बाहर करता है तो मैं सामने से करता तेरी पूरी फिल्म को फिनिशिंग टच दू किया है मेरे दोस्त मैंने बहुत अच्छे से क्लोज अप करके फोटो निकाली है अब बसीना चूट रहा है कि अबे अरत तेरो बचना बहुत मुश्किल है शराफत से चुप चाप आरके बेल्डर्स की फाइल क्लियर करो नहीं तो मेरे दोस्त की फोटोग्राफी टीवी पर आजा करा दूंगा बांजे अभी क्ले करा दूंगा है चल्ट सर घुम रहा है का अरे घुमने गले सर तो होना चाहिए ना अब तुम्हारा काम नहीं हो सकता यह केस करने वाले बहुत कौने अपने हाथ उड़ाओ सुनो तुम जाकर यह जूटा केस है कर अपना केस वापस लेलो अगर अंदर हो गए तो सर कैरी मेमान बनके रह जाना हाँ तो हमरा भुषा तुम कब दे रहे हो बाला जी क्यों उंड़े में डाल दिया समझो अरे तुम क्या जानों मेरी परिशानी मेरी पैंट कीली हो गई उसी इट से तेरी समाधी बना दूंगा मैं है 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 लेट लेट जैसा हूँ मैं तेरा गला कब काटके रख दूंगा किसी को पता भी नहीं चलेगा और के विल्डर से तू टक्राना ले तुम नहीं आदा आप क्यों कड़े हो तुम लोग उसमेंसे तुम्हारा भी गला हमने सोचा था कि हमारा सपना कभी पूरा नहीं होगा आज उसाहे सपने सच्छों गए आपका परिवाद सुखी रहे यह क्या तेरी आँकों में आसू मैंने बड़े पापा के आँकों में प्यास देगा है जब तेरे बड़े पापा तुझे घर बुला लेंगे उस दिन में बहुत कुछ होंगा मेरे यार आप भूंडी में जितने भी लाख डालो भगवान उनी की तरफ फल दे रहा है और आप जितने प्लान बना रहे हैं उसे चिंटू बरबाद कर रहा है वो चिंटूगा का बैंट कैसे बजाना है हमरा पता है ए दिहारी को फोन लगा आतंकवादियों ने नारियल में बंब रखकर ब्लास्ट किया अब तो जीना मुश्कीली हो गया है पता नहीं अगला नारियल कहां फटेगा बाई ये नजर उतारने हमारे लिए ठीक नहीं है मेरी बात मानो ना जूरे इस पंडी से भी मार खाऊंगा मैं जबाट पन होती कहीं का इसको फोड़ दूंगा तो मैं कहीं और चला जाओंगा गुरू जी फोड़ दूं क्या है अमरीत घड़ी आने में थोड़ा समय बाकी है नहीं बाई मेरी बात सुनो लिए पागल है क्या तू मैं क्यों बेगूप जिख रहा हूं ये ये क्या है भाई रहली है इस नाजर को इसमें डालकर फोड़ूंगा तो चुक्रे नहीं बढ़ेगे चोट नहीं लगेगी तुम बहुत आगे चले जाओगे भाई अभी नहीं रहे थोड़ी दिरबाद फोड़ दो क्या गुरू जी अमरीत धड़ी आ गई है अभी फोड़ जाए अब फोड़ता हूं गुरू ज यह क्या हो गया बहुत दूर जा रहे हो भाई हेलो वाट क्यों बहुत है क्यों बहुत है हमारे यहां रहना ठीक नहीं है चलो बताता हूं सुनिये ऐसे समय आप वहां मन चाहिए प्लीज पीता जी वहां का महा चीट नहीं है मत चाहिए अबरे बच्चे भी घर पे नहीं है आपके साथ कोई आनों नहीं हो जाए मरने वाले मजदूर है सोचकर बाकी लोगों को तलबने के लिए छोड़ दू उन लोगों ने मेरी कंपनी के लिए बहुत महनत की है उसे चेसो साथों में दे करके लोगों को बुदू बनाया अब देखें कितने लोगों की चांच चली गई अरके बिल्डर्स के लापरवाई से बॉली चलने वाले गरिप परिवार जनक मेरी तरफ से साधर पढ़ना मेरी मंत मुली अर्माट ही और एक स्पार आके माथानगे र cognition की बाहां क्यों पर देंग्यिर मेरे भी शज्छान रहो गया मेरी मारी मेरी जिदी है ना रहू रे हो हो गया मेरी मेरे लोग प स рук एघेंगी मोटने माश्छे परिप दुध लाह या तुम्हारी बातों में अगर कि अमने पूपर भरोसा किया इतने गंदी क्वाल्टी का मकार बना करके दोगे मुझे विश्वास करो मैंने किसी को धोका नहीं दिया आपका पैसा कही निए जाएगा आप तर यह पैसे हुआ इसका कारण कौन है मैं पता लग रहा हूँगा वो सब एंक्वैरी में पता चलेगा रिकोशनेरी एक्शन के नहीं हम आपको अरेस्ट कर रहे हैं अरे बाम इसके रखा था तुपे तुझे जाहिदार में हिस्था नहीं मिला तो बिल्डिक तो बंग लगा के उड़ा दिया अरे शैतान, तुमारे घर के जगरे घर में सुझा लो, हम जरीवों के जाहिद के पीछे क्यों पड़े हो से पाते के अरो इसे पकार के पारो मिलाव की मटीरियल के बज़े से गिर जाने वाले आर्के बिल्डर्स की जन्निनिवाइफ विवाद में एक नया खुलासा हुआ है जाएदास भी हिस्सा ना मिलने और घर से बाहर निकाल दिये जाने की कारण उसने गुस्से में ये काम किया है आर्के बिल्डर्स के भाई के बेटे जुट पो कर गए फिर कंपर ही को जिंदा कर दिया तो ये क्या क्या बेटा बड़े पापा को बद्वनामी से बचाने का रास्ता नहीं था इसलिए बं मैंने रखा ये जूट का तुने जूट कहा क्या कह रहे हो पुलीस रिपोर्ट से पता चला है कि बं रखने की वज़ा से बेल्डिंग गिरी अगर वो बं रखने वाला नहीं मिला तो तुम इस केस से बहां नहीं निकल सकते चाहिए बाई बहुत घजब हो गया है उस ब्यारी बंवाले को चुपा कर रखा है न आपने उस चिंटू ने उसका पता लगाए चिंटू अ तो जेल में है ना बेल पर चूटकर बहुत समय हो चुपा है भाई बात मान कर ब्यारी बंवाले वो कहीं और शिप्ट कर दो अगर पुलीस तो सिद्धा आपको भी जेल जाना पड़ेगा है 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 वह यहीं है जीजाजी है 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 अब यह उड्रे यहां से निकलना होगा वरना चिंडु आजाएगा आगया हूँ तुम लोग कंफ्यूज हो रहे हो ना चलो आजयो बात मान कर भी यारी पंवाले को कहीं ओर शिप्ट कर दो चिंडु को पता चल गया है बहुत मुश्किल हो सकती है आपने चलू सर अरे कहां जाओगे अब तो खेल चुरूओगा मेरी पैदाइश पब पर शेती है शिकार नहीं पूरता कहीं भी भागों पीछा नहीं छोड़ूगा चाहे चितनी भी ताकत लगाले इस पिहारी को आदालत ले जाकर रहूंगा इसके साथ तुझे भी अंदर क अब लेकर जाओ कोट में गवाई देने के लिए जोच सहब जोच सहब उराम कि सनवा के बिल्डिंग में बम रखने वाला मैं ही हूँ हूँ मापते ने रखने को कहा तो मैंने रख दिया साहब कहकर अराम से बोलो अरे बिल्ला भाई तुम तोड़ा रुखो तो मैं तुझे असने का चांस नहीं है बच्चु तो एक सीटी मार लूँ कैमरे में कोई राज है क्या सुपरमेन की तरह कैमरे को लिके रहा है हाहा लाइक स्पैडर मेन एंड सुपरमेन आई एम एक केमरा मेन अरे तुम लोग की सारी कर्थितों के रिकॉर्ड में कर चुका हूं बहुत मस्त पोटोजेनिक पेस है कमी ने का मेरा कितना दिमाग चलेगा सोच अरे बाबरे यह पिर से भार खाने के लिए आ रहा है कि पुर्शोत्तम जी के गुजर जाने के बाद ही में नवकली छोड़ देना चाहता था तुम दोनों मुझे क्या डिस्मिस करोगे मैं खोड नवकली छोड़ने चला जाता हूं क्यों रे जादा चर्भी आये क्या बिल्डिंग गिराने वालों की तरफदारी कर रहे हो कितनी रिश्वधियस ने लबाद खीचकर हाथ में दे दूगा अगर चिंटु बापा को कुछ का तो रुबास रंदराजी माह कर दी के सब चिंटु बापा के बारे में गलत कहा तो मरदाश नहीं कर पाया बिल्डिंग गिर जाने के बाद पुलिस इन्हें अरेस्ट करेगी सोचकर भाग गये थी यह लोग आपके हाथों में हकड़ी ना लगे इसलिए मैंने बॉम रखा ऐसा सबसे कहकर वो खुद अरेस्ट हो गया था रुकी हुई छोटी में साहब की शादी चले गए हुए लोग वापसानी को जैसे नहीं हुई सथ बेहन के खातिर उनके घर जाकर उनके पहर पकण का शादी करवाई आपके भातीजें ने आपका सगा बेटा पत्नी पर शक करके उसे सता रहा था तो भाई की पत्नी के खातिर अपमान सहकर बेकसूर होते हुए भी सर जुका का चला गया अपना चिंटु बाबा आपको भगवान समझने वाला आपका छोटा भाई अपने बेटी की वज़े से अपनी जान नहीं गवाई इनकी बत्तमीजी की बाते सुनकर दिल का धौरा पढ़ने से भगवान को प्यारे हुए नहीं पिता जी ये जूट बोल रहा है छी पापीयों मुझे धोखा देना चाते हो अब मेरा सर फेकी बेटा है चिंटु एए पेट्रोल डालो अचिंटुआ तेरे साथ तेरा गाह बेचल कर राख हो जाएगा तो तेरे बड़े पापा भी तेरे पाप किसर और जिल का दौरा पड़कर मर जाएगी हम्रों 20 साल का बदला इस साथ के जर ये ठंडा हो जाएगा मेरे बेटे को जलाना चाहता है इतने दिनों तक वो मेरे लिए तकलीप सहता रहा अब मैं उसके लिए पिजान भी दे सकता हूं आजा इसके आख़ों के सामने इसके लड़ने को जला कर राक कर दो इसके लिए दो इतने दिनों तक मैं तुम्हें समझ नहीं पाया बिटा हमारी खाथिर अपनी जान दाओं पर लगा कर इतना कुछ किया तुने क्या देकर तेरा अहसान चुकाऊंगा बिटा अहसान कैसा बड़े पाप झाल